आज हम आप लोगों को UP board class 12 biology practical viva में पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनके आंसर बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मनुष्यों में नर व मादा युग्मक क्या हैं और ये कहाँ बनते हैं? यानी बताना है कि मनुष्य में नर और मादा युग्मक क्या होते हैं और कहाँ पर बनते हैं। तो नर युग्मक होता है शुक्राणु और मादा युग्मक होता है अंडाणु। नर युग्मक जो शुक्राणु होता है ये कहाँ बनता है? तो पुरुषों के वृषण में बनता है। और जो मादा युग्मक अंडाणु होता है ये अंडाणु स्त्रियों के अंडाशय में बनता है। आते हैं अगले प्रश्न पर, मनुष्यों में लैंगिक जनन में नए प्राणी का निर्माण कैसे होता है? लैंगिक जनन में नए प्राणी का निर्माण यानी नया प्राणी कैसे बनता है? तो शुक्राणु तथा अंडाणु के संयुग्मन से युग्मन बनता है। यानी जब शुक्राणु और अंडाणु मिल जाते हैं तो जायगोट का निर्माण होता है। इस क्रिया को निषेचन कहते हैं या फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। और युग्मनज से या जायगोट से विकास होता है। जो जायगोट होता है, जो युग्मनज होता है, उसका भ्रूणीय विकास होता है और भ्रूणीय विकास होने के बाद पूरे शरीर यानी पूर्ण जंतु का निर्माण हो जाता है। इस तरह से नए प्राणी का निर्माण होता है या विकास होता है। अगला प्रश्न है, किन जंतुओं में बाह्य निषेचन होता है? तो उभयचर या जल स्थलीय जंतुओं में बाह्य निषेचन पाया जाता है। यानी कि जैसे मेढक है तो मेढक में निषेचन जो होता है ये शरीर से बाहर जल में होता है, तो इसे ही बाह्य निषेचन कहा जाता है। यदि आप लोग बाह्य निषेचन, अंतः निषेचन क्या है जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, स्त्री के अंडाशय में कौन से दो प्रमुख हार्मोन्स होते हैं? जो स्त्री का अंडाशय होता है उसमें कौन से दो प्रमुख मादा हार्मोन्स पाए जाते हैं? तो पहला है एस्ट्रोजन और दूसरा है प्रोजेस्ट्रॉन। ये मादा हार्मोन्स होते हैं, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। अगला प्रश्न है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन कहाँ बनता है? तो अंडाशय के कार्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन स्रावित होता है। कहाँ से? अंडाशय का जो कार्पस ल्यूटियम होता है वहां से प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन स्रावित होता है। अगला प्रश्न है, गर्भधारण से क्या अभिप्राय है, यानी प्रेगनेंसी से क्या मतलब है? गर्भाशय में पहुंचकर यदि प्रारंभिक भ्रूण गर्भाशय की दीवार में धंस जाता है या आरोपित हो जाता है तो उसे ही गर्भधारण कहा जाता है। यानी गर्भाशय में पहुंच करके जो प्रारंभिक भ्रूण है उसका गर्भाशय की दीवार में आरोपित होना ही गर्भधारण कहलाता है। अगला प्रश्न है, मनुष्यों में बांझपन किसे कहते हैं? बांझपन क्या है? तो मानव समाज के ऐसे दंपत्ति जो संतानोत्पत्ति करने में असफल रहते हैं बांझ कहलाते हैं और इस अक्षमता को बांझपन कहा जाता है। यानी मानव समाज में ऐसे लोग, ऐसे व्यक्ति जो होते हैं जो संतान उत्पत्ति नहीं कर पाते हैं, उनके संतानें नहीं होती हैं, बांझ कहे जाते हैं और ऐसी अक्षमता को ही बांझपन कहा जाता है। अगला प्रश्न है, प्राथमिक बांझपन तथा द्वितीयक बांझपन में क्या अंतर है? तो प्राथमिक बांझपन में स्त्री गर्भवती नहीं होती है। जो प्राथमिक बांझपन है इसमें स्त्री गर्भवती नहीं होती है, जबकि जो द्वितीयक बांझपन है इसमें स्त्री गर्भवती तो हो जाती है, परंतु समय से पूर्व गर्भावस्था के बीच में ही गर्भपात हो जाता है। तो कुल मिलाकर क्या हुआ, जो प्राथमिक बांझपन है इसमें स्त्री गर्भवती ही नहीं हो पाती है, जो द्वितीयक बांझपन है इसमें स्त्री गर्भवती तो हो जाती है, लेकिन जो गर्भावस्था की समय होती है, अवधि होती है, उसके बीच में ही गर्भपात हो जाता है, गर्भ गिर जाता है। अगला प्रश्न है, परखनली शिशु क्या है? टेस्ट ट्यूब बेबी किसे कहते हैं? तो यह तकनीक है जिससे बांझ दंपत्ति संतानोत्पत्ति कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि वैज्ञानिकों ने ऐसी विधि का आविष्कार किया है जिनके प्रयोग से बांझ दंपत्ति जो होते हैं उनके संतानें पैदा हो सकती हैं या संतानोत्पत्ति कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, पहले परखनली शिशु का क्या नाम था? सबसे पहला जो परखनली शिशु था, टेस्ट ट्यूब बेबी था, उसका क्या नाम था? तो उसका नाम था Lucy Joy Brown. Lucy Joy Brown. बता दें कि संसार के पहले परखनली शिशु का जन्म 25 जुलाई सन 1978 में ब्रिटेन के ओल्घम शहर में हुआ था। मतलब संसार का सबसे पहला परखनली शिशु या टेस्ट ट्यूब बेबी 25 जुलाई 1978 में पैदा हुआ था। और किसके प्रयासों से? तो वैज्ञानिक स्टेप्टो और एडवर्ड्स के प्रयासों से पैदा हुआ था। अगला प्रश्न है, पहले परखनली शिशु का जन्म कहाँ हुआ था? तो मैंने अभी आप लोगों को बताया कि पहले परखनली शिशु का जन्म स्टेप्टो एवं एडवर्ड्स नामक वैज्ञानिकों के प्रयासों से 25 जुलाई 1978 में ब्रिटेन के ओल्घम शहर में हुआ था। अगला प्रश्न है, क्या शिशु परखनली तकनीक बांझपन दूर करने में सहायक सिद्ध हुई है? जो टेस्ट ट्यूब बेबी है, ये तकनीक क्या बांझपन को दूर करने में सहायक सिद्ध हुई है? तो भारत जैसे विकासशील देश में यह तकनीक बांझपन दूर करने में सहायक सिद्ध हुई है। यद्यपि तकनीक महंगी होने के कारण इसका लाभ सभी को नहीं मिल पा रहा है, लेकिन फिर भी बांझपन दूर करने में सहायक सिद्ध है। अगला प्रश्न है, प्रजनन से क्या अभिप्राय है? तो प्राणियों में संतानोत्पत्ति की क्रिया को प्रजनन कहा जाता है, यानी संतान पैदा करने की क्रिया ही प्रजनन कहलाती है। अगला प्रश्न है, मानव में प्रमुख जनद कौन से होते हैं, यानी गोनड्स कौन से होते हैं? तो मानव में प्रमुख जनद या गोनड्स, नर अगर देखा जाए तो नर में वृषण होते हैं या टेस्टिस होती है, तथा मादा में अंडाशय या ओवरीज होती हैं। ये गोनड्स होते हैं या जनद होते हैं। अगला प्रश्न है, किसी द्विलिंगी जंतु का नाम बताइए। तो द्विलिंगी जंतु वो जंतु जिसमें दोनों लिंग पाए जाते हैं, अर्थात नर और मादा दोनों जनन अंग पाए जाते हैं एक ही जीव में, उसे द्विलिंगी जंतु कहा जाता है। तो यहाँ पर केचुआ हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गर्भाशय की दीवार को गर्भधारण करने के लिए कौन सा हार्मोन तैयार करता है? गर्भाशय की जो दीवार है उसको गर्भधारण करने के लिए कौन सा हार्मोन तैयार करता है? तो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन तैयार करता है। अगला प्रश्न है, स्त्रियों में जनन अक्षमता के मुख्य कारक, यानी स्त्रियों में कौन सी कमी होती है तो बच्चे पैदा नहीं होते हैं। तो स्त्रियों में जनन अक्षमता के प्रमुख कारकों में अंडाशयों में अंडजनन एवं अंडोत्सर्ग की गड़बड़ी, यानी अंडजनन ना हो सही से या अंडोत्सर्ग की गड़बड़ी हो, अंडा सही से उत्सर्जित ना होता हो चौदहवें दिन, गर्भाशयी नालों तथा गर्भाशय की असाधारण संरचना हो, गर्भाशय एवं योनि में संक्रमण हो, तो ये कारण हो सकते हैं। अगला प्रश्न है, जब शुक्राणु अपने पुच्छ की सहायता से रेंग कर गर्भाशय से होते हुए गर्भाशयी नालों में चढ़ते हैं और इनमें अंडाणुओं से निषेचन करते हैं तो इस प्रकार के निषेचन को क्या कहा जाता है? इसका उत्तर होगा अंतर्जीवी निषेचन। अगला प्रश्न है, मासिक चक्र में घटने वाली अवस्थाओं को कितने चरणों में बांटा जा सकता है? तो मासिक चक्र की विविध प्रवस्थाओं को तीन चरणों में बांटा गया है, रजोस्राव प्रवस्था, पूर्व अंडोत्सर्गीय प्रावस्था और पश्च अंडोत्सर्गीय प्रावस्था। यदि आप लोग मासिक चक्र के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, मासिक चक्र में पुटिका से अंडाणु कब मुक्त होते हैं? तो मासिक चक्र के प्राय चौदहवें दिन पुटिका अंडाशय की सतह पर फटकर अंडाणु को मुक्त करता है, यानी मासिक चक्र से चौदहवें दिन अंडा निकलता है। अगला प्रश्न है, पुटिका प्रेरक हार्मोन या एफ एस एच यानी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन तथा ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन यानी एल एच किस ग्रंथि द्वारा स्रावित होते हैं? एफ एस एच तथा एल एच हार्मोन किस ग्रंथि के द्वारा स्रावित होते हैं? तो आंसर है इसका पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित होते हैं या पिट्यूटरी ग्रंथि के द्वारा स्रावित होते हैं, या इसे ही मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। और कहाँ पाई जाती है? तो मस्तिष्क में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, निषेचन से पूर्व अंडाणु किस अवस्था में होता है? तो निषेचन से पूर्व अंडाणु द्वितीयक अंडक कोशिका या सेकेंडरी ऊसाइट्स के रूप में पाया जाता है। मानव कोरियानिक गोनेडोट्रोपिक हार्मोन का स्रावण कहाँ होता है? तो इस हार्मोन का स्रावण आंवल से होता है और आंवल को प्लेसेंटा कहा जाता है। तो मानव कोरियानिक गोनेडोट्रोपिक हार्मोन का स्रावण कहाँ से होगा? प्लेसेंटा से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतः गर्भाशयी शुक्राणु सेचन क्या है, यानी आई यू आई क्या होता है? तो आई यू आई का मतलब है इंट्रायूट्रीन इंसेमिनेशन है और इस विधि में पुरुष के शुक्राणुओं को वीर्य से पृथक करके तथा इनका संसाधन या प्रोसेसिंग करके महीन कैथेटर या पतली नली द्वारा पत्नी के गर्भाशय में पहुंचाया जाता है। यानी इस विधि में होता क्या है, आई यू आई में क्या होता है कि पुरुष के शुक्राणु को वीर्य से पृथक कर दिया जाता है और प्रोसेसिंग करके महीन पतली नली के द्वारा पत्नी के गर्भाशय में पहुंचाते हैं, इसे ही आई यू आई कहा जाता है। अगला प्रश्न है, अंतःपात्री निषेचन किसे कहा जाता है या इससे आप क्या समझते हैं, यानी आई वी एफ से आप क्या समझते हैं? तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन इसे बोला जाता है। फुल फॉर्म में स्त्री के गर्भाशय से बाहर कांच की कटोरी।
में विशेष कृत्रिम दशाओं में शुक्राणु व अंडाणु की निषेचन क्रिया को आईवीएफ कहा जाता है। यानी स्त्री के गर्भाशय से बाहर कांच की एक कटोरी होती है, पेट्री डिस्क होती है, जिसमें विशेष कृत्रिम दशाओं में शुक्राणु और अंडाणुओं द्वारा निषेचन करवाया जाता है। यानी शुक्राणु और अंडाणु को मिला करके निषेचन करवाया जाता है। इसी को आईवीएफ बोला जाता है या अंतःपात्री निषेचन कहा जाता है।